बीते नब्बे के दशक की कुछ बेहद खूबसूरत और जानी मानी बॉलीवुड एक्ट्रेस में शामिल रही एक्ट्रेस मनीषा कोइराला ने अपने लुक्स और बेहतरीन एक्टिंग से लाखों फैंस के दिलों में खुद की एक ज़बरदस्त पहचान बनाई थी और इंडस्ट्री को भी एक से बढ़कर एक शानदार फिल्में दी थी, जिस वजह से आज लोगों के बीच मनीषा कोइराला की लोकप्रियता बरकरार है। मनीषा कोइराला की बात करें तो न केवल एक्ट्रेस ने अपने प्रोफेशनल लाइफ में अच्छी सफलता हासिल की, बल्कि अपने पर्सनल लाइफ को लेकर भी काफ़ी चर्चाओं में रही, क्योंकि शादीशुदा ज़िंदगी में एक्ट्रेस ने काफ़ी उतार चढ़ाव भरे दिन देखी हैं और काफ़ी कम समय में ही उनकी शादी भी टूट गई। और यहाँ पर सबसे बड़े ध्यान देने वाली बात यह रही है कि अभिनेत्री ने अपने पति को ही अपना दुश्मन बताया। अगर शुरुआती जीवन की बात करें तो मनीषा कोइराला एक बेहद नामी और प्रतिष्ठित राजनीतिक परिवार से ताल्लुक रखती हैं, जिनके दादा विश्वेश्वर प्रसाद कोइराला नेपाल के मुख्यमंत्री थे और ऐसे में एक्ट्रेस के लिए अभिनय की दुनिया में अपना करियर बनाना भी थोड़ा मुश्किल रहा और अपने सपनों के लिए उन्हें काफ़ी मेहनत करनी पड़ी, क्योंकि उनकी माँ और परिवार के अन्य सदस्य इसके लिए राजी नहीं थे। लेकिन वक्त के साथ एक्ट्रेस अपने परिवार के सदस्य को मनाने में कामयाब जरूर हुई। करियर की शुरुआत में ही साल उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज हुई फिल्म सौदागर से मनीषा कोइराला ने काफी जबरदस्त लोकप्रियता हासिल की और अपनी खूबसूरती और एक्टिंग से एक्ट्रेस ने लाखों दिलों को जीत लिया। फिर मनीषा ने एक के बाद एक बॉलीवुड की उन्नीस सौ बयालीस ए लव स्टोरी, दिल से, गुप्त, बॉम्बे, अग्नि साक्षी और मन जैसी शानदार फिल्मों में नजर आई। इसी बीच साल 2010 में एक्ट्रेस ने नेपाल के रहने वाले samratdahal के साथ शादी रचाई, जो कि एक बिजनेसमैन थे, लेकिन सिर्फ दो साल के अंदर ही एक्ट्रेस की शादी टूट गई, जिस पर किए गए सवालों के जवाब में अभिनेत्री ने बताया कि मेरा पति मेरा दुश्मन बन गया है, एक महिला के लिए यह कितना बुरा हो सकता है। इस सब के बाद ही मनीषा कोइराला की परेशानियां थमी नहीं और पति से अलग होने के बाद एक्ट्रेस को अपने कैंसर का पता चला। हालांकि एक्ट्रेस ने अपनी जिंदगी में इस जंग को भी जीत लिया और एक बार फिर से एक्टिंग की दुनिया में कदम रखी। एक्ट्रेस मनीषा कोइराला आखिरी बार बॉलीवुड अभिनेता संजय दत्त की बायोपिक संजू में नजर आई थी, जिसमें एक्टर रणबीर कपूर की मां के किरदार को निभाई थी और इस फिल्म में मनीषा कोइराला की जमकर तारीफ की गई थी। इसके अलावा आने वाले दिनों में जल्द ही मनीषा कोइराला संजय लीला भंसाली की अपकमिंग वेब सीरीज हीरा मंडी में नजर आने वाली है, जिसका एक्ट्रेस के फैंस को काफी बेसब्री से इंतजार है। और भी अधिक जानकारी के लिए bollywoodguupshup को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।